नमस्कार मरी गुरू की स्खास पेशक्ष में आप सभी का स्वागत है मैं हूँ स्पाती रायना और आप सभी को जन्माश्टुमी के स्पर्व की हार्दिक शुब कामनाएं आज हम जानेंगे कैसे आप कमा सकते हैं मुनाफे की दही हांडी अलग-अलग अवधी के लक्षों के हिसाब से क्या रहनी चाहिए आपकी निवेश स्ट्राटेजी कौन से फंड में करे निवेश कैसा रहे आपका निवेश का सफर तो निवेश के रत पर सवार होकर मुनाफे की दही हांडी अगर फोड़नी है तो क्या करना है आपको खास इसी पर करने वाले हैं खास चर्चा आज हम और हमारे साथ बेहदी खास एक्सपर्ट से उनका भी परिचे करा देते हैं हमारे साथ हैं Optima Money के MD पंकच मठपाल और Wise Invest के CEO हेमत रुस्तगी पंकच जी और हेमन जी आप दोनों का बहुत स्वागत करते हैं मनी गुरू के आज के इस खास कारिक्रम में आज बेहदी खास दिन है और हर जगा उत्सप भरा माहौल है हम भी निवेश का उत्सप मना रहे हैं इसलिए समझना ज़रूरी है कि जब नजर लक्श पर रहती है जैसे कि दही-हंडी की तरफ नजर रहती है और बस यही एक लक्ष रहता है कि किसी तरह उस तक पहुँच जाया skirt वैसे ही एक निवेशक ये सोचता है कि उसके लक्ष पर जैसे ही पहुँचे वही उसके लिए एक सफल निवेश की यात्रा होती है इसलिए हम अलग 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 लक्षों के हिसाब से अपने इस शो में इसको बाटेंगे मैं हेमन जी आपसे सबसे पहले समझना चाहती हूँ कि सबसे पहला आने वाला हमारा लक्ष छोटी अवधी का लक्ष होता है क्या खास होता है इस ऐसी छोटी अवधी के लक्ष में और छोटी अवधी के लक्ष पर कैसी नज़र रखनी चाहिए जी स्वाधी जैसे आपने बिल्कुर कहा कि हम जब छोटी अवधी की बात करते हैं और अवधी इसलिए important है जैसे हमेशा कहते हैं कि time horizon बहुत important है क्योंकि वो कहीं न कहीं आपको ये बताता है कि आप risk लेने की शम्रता उसमें वे होनी है कि नहीं आपके पास अगर बहुत ज़्यादा समय नहीं है तो obviously आपको पूरा focus है वो capital safety पे रहना चाहिए अगर लंबा समय है तो फिर आपको inflation को beat करना है और अगर चोटी अवधी के लिए invest कर रहे हो जैसा मैंने कहा कि अगर आपका focus जो है वो capital safety पे थोड़ा जादा होना चाहिए तो कोशिश आ उनसे tax efficient return मिल सके और कहीं न कहीं बहुत important aspect यह है कि आप risk और reward उसके बीच में थोड़ा सा balance करके चलें तो यह दो-तीन चीज़ों का आपको ध्यान एकना तो जब आपके बास समय बहुत ज़्यादा नहीं है तो बिल्कुल तो ज़्यादा समय नहीं है तो आपको वैसे ही थोड़ा approach अलग लेकर चलने की जरूरत है पंकत जी आपकी नजर में छोटी अबदी का लक्ष क्यों important है क्योंकि यह ऐसे लक्षे होते हैं जिसकी ज्यादा तयारी तो हम नहीं कर पाते क्योंकि horizon कम होता है लेकिन लक्षों की जो महता होती है उसके जो importance होती है उसमें कोई कमी नहीं होती है कैसे लक्षे होते हैं दो से तीन साल तक के जो की ज़्यादतर हमारे निवेश की जिन्दगी में आते हैं बिलकुल अभी हेमत जी ने कहा बिलकुल जब आप छोटे समय की बात करते हैं तो यहां पर आप ज़्यादा जोखिम नहीं ले सकते क्योंकि यदि मान लीजिए आपने equity market में invest किया और बजार में गिरावट आ गई और आपके पास में समय कम है recovery के लिए तो ऐसे वक्त पर आपको इस तरह के asset classes में invest करना चाहिए जहां पर जोखिम कम हो उताज रहाव की समय कम हो आपने जैसा कहा कि किस तरह के लक्षे हो सकते हैं तो ऐसा कई बात करते हैं तो जब हम बात करते हैं professional और higher education की उसके लिए time होता है लेकिन आप मान लिए बच्चा भी पैदा हुआ है या एक साल का है पर आपको दो-तीन साल के बाद उसे school भीजना है उस वक्त बर भी आपको जरूत होगी admission के लिए या हो सकता है कि आपको जल्दी से जल्दी एक car खरीदनी हो वो भी आपका short turn goal हो सकता है तो या आपको घर repair करना है मानले जे घर है बर repairing ले पैस चाहिए आप आपको तो ऐसे कई goal हो सकते हैं जो कि आपको एक दो साल में ही पूरे करने हो तो उससाब से उस लक्षे के लिए आपको ऐसे ऐसे classes में इंवेक्ट करना चाहिए जहांपर की उतार ट्रहाव की समाना कम हो भले ही returns कम हो लेकिन जोखिम भी वहाँ पर कम होना चाहिए बिल्कुल तो जोखिम कम होना चाहिए उतार चड़ाव कम हो इसका ध्यान रखें तो हेमन जी ऐसे में छोटी अवदी के लक्षियों के लिए कौनसी categories और कौनसे funds ज्यादा fit बैटते हैं तो अगर मालनीजे दो साल से कम है तो जैसा का हम जानते के बहुत सारे ऐसी options है mutual fund के अंदर जैसे ultra short term है low duration fund है liquid fund है या फिर debt में अगर हम देखे तो short term fund है अगर हम बहुत clear है कि हमें दो से तीन साल या नहीं मालनीजे अगर तीन साल का हमारे पर समय है और थोड़ी सी flexibility है अगर time horizon में और हम चाहते हैं कि risk और reward के बीच में balance भी रहे और हमें return जो है कि focus ठोड़ा वहां पे भी होना ज़रूरी है दो category है मुझे रखता है जहां पर अगर आप ठोड़ा better return चाहते हैं especially अगर आपका time horizon तीन साल के करीब है तो conservative hybrid fund यह जो funds है इसमें predominanty पैसा जो है debt में जाता है और कुछ हिस्सा जो है वो equity में जाता है दूसरी category रहेगी equity saving जहां पे equity, arbitrage और debt तीनों का option रहता है और इस तरीके से रहता है कि equity और arbitrage में करीब 65% या उससे ज़्यादा का option रहता है अर्बिरार उतना ही save है जितना debt है debt तो एक तरफ ही इसमें फाइदा सिर्फ यह है कि equity saving में आपके जो taxation है जैसा मैंने पहले भी का कि taxation पे ध्यान लटना है वो equity का है यानि एक साल के बाद जो भी capital गेना होगा आपको सिर्फ 10% tax pay करना है अगर आप higher income tax practice में तो यह आपके income में वो add होगा और आपको जो आपका माज़ना tax rate है उसके इसाब से आपको tax pay करना पड़े इन categories के मैं कुछ fund बता देता हूँ जो निवेश्यक उनको consider कर सकते हैं अगर मैं conservative hybrid की बात करूँ तो वहाँ पे जैसे HDFC का hybrid debt हो गया कोटक debt hybrid और SBI debt hybrid यह तीन funds है जिन तीनों में करीब करीब 25% equity में और बाकि 75% debt में है equity saving की अगर मैं बात करूँ तो वहाँ पे कोटक equity saving बहुत अच्छा fund है HDFC equity saving और SBI equity saving जैसा मैंने कहा इन equity saving funds में करीब 25-30-35% तक equity जा सकता है लेकिन taxation जो है वो equity का मिलेगा तो अगर आप attendant risk को समझते हैं थोड़ी सी flexibility है समय में आपके बास हैता return जाते हैं तो मुझे रखता है यह दो categories ऐसी हैं जिनको definitely अगर आपका समय तीन साल का है तो आप consider कर सकते हैं ओके तो हेमन जी की नजर में conservative hybrid fund और equity savings funds तीन साल के जो अवधी है उसके हिसाब से एक अच्छी पसंद हो सकती है पंकर जी आपकी नजर में छोटे अवधी के लिए कौन सी ऐसी category है जो portfolio में शामिल की जा सकती है बिल्कुल स्वाति जैसा भी हमन जी ने कहा कि यदि आपका नजरिया दो-तीन साल का ही है तो ऐसे में पहली बात जो ये categories है conservative hybrid fund या फिर equity savings fund ये तो बिल्कुल suitable है लेकिन क्या होता है कि समय के साथ साथ जो जोखिम सैने की शमता है वो भी vary करती है one investors to another investor तो यदि थोड़ा स आप ये चाहते हैं कि मतलब तीन साल तक का time है और थोड़ा सी flexibility है और आपको थोड़े returns बहतर चाहिए आप उसके उम्मीद करते हैं तो आप equity funds को भी consider कर सकते हैं यहाँ पर risk है no doubt क्योंकि equity में एक inherent nature है उताज रहाओ की समावना रहती है लेकिन फिर भी यदि आपको equity funds में निवेश करना है तो nifty 50 index fund जैसे की access nifty 50 index fund है वो consider किया जा सकता है या फिर आयते दिरला सनलाइफ nifty 50 equal weight index वो आप consider कर सकते हैं तो इस तरह के funds को वो निवेशक जिनका लक्षय तीन साल के आसपास है लेकिन थोड़ी flexibility है और थोड़ा जोखिन सह सकते हैं लेकिन थोड़े ब अपने पसंदीदा fund में nifty 50 equal weight index शामिल किया है कोई खास वज़ा passive investment की छोटी अवधी के लिए बिलकुल देखे पहली बात तो छोटी अवधी में equity वैसे अपने portfolio में आप सोच समझ कर ही सामिल करें बहुत यदि आपको risk नहीं लेना है तो नहीं करना चाहिए आप ऐसे में क क्योंकि आप top 50 companies हैं उनके shares में आपका exposure हो रहा है तो उस हिसाब से आप equity category में इनको competitively safer मान सकते हैं और आपने पूछा especially कि क्यों equal weight index तो क्या होता है जब हम nifty 50 index की बात करते हैं तो वहाँ पर जैसे financial sector है तो उसमें exposure बहुत जयदा है IT में काफी जयदा है तो वहाँ पर sector क में हिसाब से अलग-लग sectors में allocation कम जयदा हो सकता है लेकिन जब हम बात करते हैं nifty 50 equal weight index की तो यहाँ पर एक equal weight होता है सभी shares का तो यह थोड़ा सा मेरे हिसाब से इस period के हम बात करते हैं मैंने विसे example में दोनों ही कहा है nifty 50 भी और equal weight index तो यह थोड़ा सा मेरे हिसाब से equity category में बहुतर विकल्प मना जा सकता है अगर फिर से बहुत जल्दी से अपने funds रिपीट कर देंगे चोटी अवधी में कौन से आपने recommend किये थे बिल्कुल दो से तीन साल की हमने बात किये तो यहाँ पर access nifty 50 index fund और आयते बिला sun life nifty 50 equal weight index और स्वाती एक बात और add करूँगा देकि हमने यहाँ पर बात जो की सिर्फ hybrid की बात की equity की बात की लेकिन यदि नजरिया मालिजे दो साल का यह तीन का भी नहीं है तो ऐसे में आप एक short duration fund भी consider कर सकते हैं जैसे मेरे asset ultra short duration fund है वो भी consider किया जा सकता है ओके तो यह रहे पंकर जी के ओर से उनके पसंदीदा category और fund आईए अब छोटे अवधी से निकल का मध्यम अवधी के लक्षे की तरफ पहुंचे जो लगबग 5 साल तक का लक्षे होता है 3-5 साल के इसको हम समझते हैं ऐसे लक्ष के क्या importance होती है हमारी life में हेमन जी और कैसे ऐसे लक्षों की तयारी की जा सकती है अजिस्वापी जैसे आपने का हम बात करने है medium term की तो obviously बहुत कम समय भी नहीं है बहुत जाधा समय भी नहीं है तो यहां पर again इस तरह की strategy होनी चाहिए के थोड़ा ज्यान हमारा safety भी हो और थोड़ा ज्यान हमारा growth भी हो क्योंकि उतना समय है क्योंकि हम time horizon 3-5 साल की बात कर रहे हैं तो अगर आप lower end में मालेज़े 3-5 साल में और मैं हमेशा फिर से कहांगा चाहे short term हो चाहे medium term हो जब भी आप किसी market link product में invest करें तो हमेशा एक जीस का ध्यान रखे कि थोड़ी सी time horizon में flexibility रखिए क्योंकि थोड़ा सा भी अगर exposure आपका equity में है और उस समय पर market थोड़ी volatile है थोड़ा सा समय दीजे अपने आपको market को settle होने तक जिससे पहले आप withdraw करें और कई बार ऐसा भी होता है कि इसी goal के लिए आपको पै opportunity है कि आप safety के साथ साथ अपने आपको एक opportunity दें या अच्छे रिटर्न यहाँ पर कमा सकें तो अगें मुझे लगता है यहाँ पर अच्छा रोल प्ले कर सकते हैं और सबसे अच्छी खासिया थी है mutual fund में जो आप hybrid में जाते हैं तो काफी सारी variety है और उसमें जितना आप रिस्क लेना चाहें जितना आपका समय है उसके हिसाब से आप चुन सकते हैं तो यहाँ पर मुझे लगता है दो कैटेगरी मैं रिकमेंड दोनगा बैलेंस एडवांटेज फांड जिनको हम ड्यानमेक लिए ऐसे अलोकेशन जानमेक एसे अलोकेशन पर भी बोलते हैं और एग्रेसिव एक्विटी हाइब्रेट फांड यह दो कैटेगरी है मुझे लगता है डिपेंडिंग और आप तीन स अब अब आपके पास समय है इस परा के आप निवेशा के आप कितनी फ्लेक्सिबिलिटी है उनको ध्यान में लगते हुए या तो इन दोनों का मिक्स या फिर दोनों मेंसे एक कैटेगरी चुनके आप अपना पॉर्फेली बना सकते हैं तो हेमन जी कौन से फंड्स रेकमेंड करेंगे बैलंस अडवांटेश फंड जो आपने बुला इस्पेशली उसमें और दूसरी कैटेगरी जिसका आपने जिक्र किया देखिए अगर आप बैलस अडवांटेश की बात करें तो तीन फंड जो मैं रेकमेंड करूँगा इंवेस्टर्ज के लिए वह आइसे एशे एप्रू बैलस एडवांटेश और निपॉन इंडिया बैलस अगर गरेशिव एकृटी हाइबिट की बात करूं तो आइसे एश को अगर इन कैटेगरी में इंवर्स करना तो इन फंग में से कुछ फंग को कंसीडर किया जाए बिल्कुल तो मध्यम अवधी के लक्ष के लिए कैसी कैटेगरी रहे तो आज हम खास तैयारी आपकी करा रहे हैं आपके अलग-अलग लक्षों के लिए मुनाफे की दही हांडी हमारा मने गुरू का जन्माश्वी स्पेशल एपिसोड है हमारे सा पंकर्ष मठपाल और हेमन्त रुस्तगी है मध्यम अवधी के लक्ष मतलब तीन से पांट साल तक के लक्षों के लिए कैसी रहे आपकी तैयारी मैं पंकर जी आप से जानना चाहती हूँ आपकी नजर में मध्यम अवधी के लक्ष जो है वो किस तरीके के स्ट्राटेजी से साधे जा सकते हैं देखे स्वाती तीन से पांस साल का वक्त ऐसा है कि हलाकि यहां पर थोड़ा रिस्क लिया जा सकता है आप हाइबरिट फॉइंट में यहां इंवेस्ट कर सकते हैं आप थोड़े सेफ ए तो 3-5 साल को ही फोकस करना इंपॉर्टेंट नहीं है उसके साथ में यह भी जानना जरूरी है कि इंवेस्टर का रिस्क अपटाइड कैसा है तो मान लीजे 3-5 साल करना है लेकिन आपको एक्विटी में नहीं करना है तो आप डेट्ट फंड भी कंस्रिडर कर सकते हैं और य उससे आगे बढ़के यदि आप चाहते हैं कि hybrid fund में आप invest करें तो balance advantage fund definitely यहाँ पर एक बहुत suitable category है तो आप उसमें निवेश करें और यहाँ पर कुछ funds के नाम अभी हिमंजी ने बताए उसके अलावा जैसे SDFC balance advantage fund है वो भी consider किया जा सकता है तो यह category बहुत सही है अगें आप आपका लक्षय मानली जे 5 साल का है हम 3-5 की बात कर रहे है और risk appetite आपका जैदा है आपको equity में निवेश करना है आप hybrid में नहीं चाहते हैं तो यहाँ पर आप large and mid cap funds को भी consider कर सकते हैं ऐसे निवेशक जिनका risk appetite थोड़ा अधिक है और ऐसे में ICIC potential large and mid cap fund या मोतिलाल ओस्वा larger mid cap fund ये consider किये जा सकते हैं तो मैंने तीन category बताई हैं इसी period के अंदर और ये देखना है कि आपका risk appetite कैसा है उसके according आप चुन सकते हैं हेमन जी एक category ऐसी है जिसमें तीनों asset class का समावेश है क्या multi asset category जो है वो medium term के लक्षों के लिए सही fit बैठती है जिसमें आप debt और equity के साथ फोड़ा gold का exposure भी ले सकते हैं I think बिल्कुल सही है जैसे हमने hybrid fund की बात की तो multi asset fund जो है वो भी एक काफी important category है especially medium term के लिए long term के लिए तो उसको suitable नहीं कहुँगा क्योंकि महाँ पे फिर आपका पूरा जो focus है वो equity पे होना चाहिए मेरे हिसाब से क्योंकि आपको inflation को beat करना है अगर आप medium term की बात करते हैं तो definitely यह एक ऐसी important category है जिसको investors consider कर सकते हैं इसमें खास बात यह है कि इसमें fund manager at least 3 asset classes में invest करते हैं तो अगर आप ऐसे investor हैं आप चाहते हैं कि automatically थोड़ी you know across asset classes rebalancing होती रहे efficiently जो fund manager करेंगे इसमें क्या होता है जैसा मैंने का कि minimum 3 asset classes रहेंगी और हर asset class में minimum 10% का exposure होना जरूरी है जो आप normally जो multi asset fund देखेंगे वहाँ पे exposure, equity, debt, gold या ऐसे भी funds हैं जहाँ पे international equity होगी या किसी किसी में चारों भी आपको asset classes मिल सकती है तो एक important category है, specially अगर आप उन डिवेश्टों से हैं जो चाहते हैं कि return अच्छा मिले बट जैसे मैंने का कि portfolio में rebalancing होती रहे जो as an investor आपको करना बहुत मुश्किल यह नहीं, आपने वो tax inefficient भी होता है जब fund manager करते हैं तो आपको कोई tax भी नहीं करना पड़ता, तो यह एक अच्छी category है मुझे लगता है इसमें भी काफी अच्छे funds है, जो investors consider कर सकते हैं जैसे ICICF Guru का multi-asset fund, काफी बहतरीन fund है, काफी अच्छे return भी है उसके, उसको देख सकते हैं मौतिलाल का multi-asset fund है, उसको भी देखा जा सकता है और maybe SPI का multi-asset fund, यह तीन funds है इस category में जिन में आप definitely invest कर सकते हो तो मुझे लगता है कि यह category जो है important role play कर सकते है, especially medium term तो medium term के लिए कुछ category जिसका ध्यान रखने की जरूरत है, लंबी अवधी की तरफ आते हैं, मतलब 5 या 5 साल से ज्यादा की अवधी के जो आपके लक्षे होते हैं देखिए लंबी अवधी में सबसे important goal तो है retirement planning, तो उसके लिए बहुत वक्त होता है, जब आपके income सुरू होती है, तब से लेकर retirement तक तो बड़ा लंबा वक्त होता है, उसके अलावा बच्चों के higher education की बात की जाती है, वो भी बहुत important goal है किसी भी person की life में, और अगर बच है, उसके लिए भी आप एक समय decide कर सकते हैं, तो ये कुछ goals है, आपको vacation पर जाना है, long term planning है, ये भी हो सकता है, तो इस तरह से ये goals ऐसे हैं, जहाँ पर आपके पास time है, अब यहाँ पर हमने तो कहा कि 5 साल से अधिक, लेकिन कितना अधिक, यदि हम बात कर रहे हैं 25 साल, 20 स साल की, तब तो मैं बोलता हूँ कि आप बिल्कुल अच्छा खासा risk ले सकते हैं, आपको aggressive funds अपने portfolio में शामिल करने चाहिए, small cap में आपका investment अच्छा हो सकता है, क्योंकि small cap में long term में हम देखते हैं कि returns अच्छे होते हैं, और जो risk होता है, उताज रहाओ का, वो लंबी सकते हैं, और यदि आपका हम बात कर रहे हैं कि 5-7 साल के आसपास है, तो ऐसे में small cap से फ़र दूर रहें, तो यह अच्छा होगा, तो यानि कि यहाँ पर आपके पस बहुत सारी choice है, कि आप diversified equity funds में investment कर सकते हैं, अगर मैं कुछ funds की बात करूं, specifically मतलब यह ना सोचके कि category हैं, उन में invest कर सकते हैं, और यहाँ पर जैसे पराग पार एक flexi cap fund है, निपॉन इंडिया multi cap fund है, access growth opportunities fund है, यह fund आप consider कर सकते हैं long term के लिए, मेरे साब से यह अच्छे हैं, और अगर यहाँ पर भी किसी को equity की जगे पर again hybrid में invest करना है, क्योंकि कई बार ऐसा होता है, कि समय में लंबा होता है, लेकिन फिर भी जोखिन सैने की शम्ता कम होती है, और वीच में उतार चड़ावाते हैं, तो निवेशब को उससे घबरहाट होती है, तो फिर अगेन आप balance advantage fund कम से कम पने portfolio में long term के लिए जरूर शामिल करें. फ्लेक्सी कैप शामिल करने का कोई खास रीजन लंबी अवधी में, पंकर जी, संक्षिप जवाब? प्लेक्सी कैप, फ्लेक्सी कैप जो आपने कहा लंबी अवधी में शामिल किया जा सकता है, क्या उसका importance है? बिल्कुल, देखें, फ्लेक्सी कैप ऐसा है कि जहां पर बहुत flexibility है, large cap, mid cap, small cap, सभी तरह के market segments में invest किया जा सकता है, तो होता यह है कि यदि आप खुड decide करेंगे कि small cap portfolio में रखना है आपको, और वहाँ पर थोड़ी सी अगर ज़्यादा गिरावट देखी गई, तो नुक्सान होने के chances हैं, लेकिन क्योंकि flexi cap fund में fund manager decide करेंगे, कि कब large cap, mid cap, small cap exposure को कम ज़्यादा करना है, तो एक professional की मदद से आप निवेश कर रहे हैं, और यह opportunity आपके पास है, कि आपका निवेश multiple market caps में हो सकता है, different market caps में हो सकता है, और साथ ही flexi cap में मतलब हट रहें के sectors तो शामिल होते ही हैं, इसके लिए मेरे इसाब से long term में एक category काफी फायदे मन साबित हो सकती है, और हेमन जी आपके निज़र में long term में कौनसी categories fit back ती है? यह स्वाथी जैसे मैंने पहले कहा, long term में जो हम बात करते हैं, तो clearly हमारा focus जो है, वो inflation को beat करने में होना चाहिए, यानि कि हमारे जो return है, real rate of return जो हम कहते हैं, वो positive होनी चाहिए, तो यह तो, I think, for one conclusion है कि पैसा आपका ज़्यादा जो है, बट एक important चीज है, कि equity के अंदर जो different market segment है, large cap, mid cap, small cap, जिसमें कितना exposure हो, और तो clearly depend करेगा, जैसे हमने बात की अभी, कि 5 साल से वो 20-35 साल भी हो सकता है, जतना लंबा समय होगा, उतना आप अपने portfolio को aggressive बनाने का आपके पास मौका रहता है, आपका बायस थोड़ा large cap पे होना चाहिए, मुझे रखता है, कुछ categories मुझे रखता है, बहुत important है investors के लिए उस पर ध्याद देना चाहिए, जैसे आपी पंकर जी ने भी कहा कि अब प्लक्सी केप की बात कर रहे है, अच्छी category है, प्री, डॉमिनिटी, लाज cap, फुड़ा एक्सपोजर, मिड कैप में रहता है, और अच्छी category जो है, सर, फंड्स कॉन से होंगे? लॉं टम के लिए. सर, फंड्स कॉन से ले सकते हैं इसमें? यहाँ पर कुछ फंड मैं रेक्मेंट करना चाहूंगा, जो निवेशे कांसे कर सकते हैं, जैसे मैंने का multi-cap में, लिपोन इंडिया multi-cap, फ्लक्सी-cap में पराग पर एक फ्लक्सी-cap, जैसे लॉं टम के लिए कंसिर्डर कीज़ेंगे बिल्कुल, तो अलग रग लक्षों के आप से अलग निवेश स्ट्राटजी बताने के लिए, पंकत जी और हिमन जी आप दूनों का एक बाद फिर से करेंगे, धन्यवाद, आज के इस खास कारेकर में बस इतना ही रुक्ता,